Next question दो हज़ार दो का सवाल है। Question says when the momentum of a proton is changed by an amount of P naught, corresponding change in de Broglie wavelength is found to be point two five percent. सवाल है then the original momentum of the proton was. Now simple सवाल है, यहाँ पे हम अपना एरर एनालिसिस यूज करेंगे। ये बात अपने को पता है कि हम लिखते हैं lambda is equal to h by p, h आपका यूनिवर्सल कांस्टेंट है, which implies हम कह सकते हैं delta lambda by lambda will be equal to delta p by p. Error analysis से ही आ जाता है। इसकी बात हम एरर एनालिसिस में करेंगे कि कैसे आया, क्योंकि इनकी मतलब ये क्योंकि आपका डेल्टा लैम्डा में चेंज जो है वो पॉइंट टू फाइव परसेंट है, तो इसको हम लिखेंगे point two five zero point two five divided by one hundred will be equal to delta P. ये आपको दिया हुआ है पी not, ये आपका चेंज हुआ है, इसको आप लिखते हैं पी इनिशियल लिख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, जो आपका पी इनिशियल ओरिजिनल वो था, ठीक है। सो, अब इसको देखोगे which implies आपका पी इनिशियल जो है वो हो जाएगा P naught multiplied by hundred divided by point two five. ना पॉइंट टू फाइव को हम यहाँ पे पॉइंट टू फाइव परसेंट है तो इसको आप यहाँ पे लिख सकते हैं और जीरो पॉइंट टू फाइव ऐसे लिख लेते हैं। सो, अगर इसको चार से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दोगे तो नीचे वन बन जाएगा, which implies आपका पी इनिशियल will be हो गया four hundred P naught. So based on this हम कह सकते हैं कि आपका option number C would be the right answer.